सब्सक्राइब कीजिए student point academy channel को और बेल आइकॉन को दबाइए स्टडी से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello students, welcome to you. Today we are going to learn Standard 4 Evs lesson number 4 is water safe for drinking. इसके पहले वाले लेसन में हमने वाटर को सेव कैसे करना है और सेव करने के लिए क्या-क्या हम काम कर सकते हैं वो सारी बातें हमने लास्ट लेसन में देखी थी। किस तरह से हम वाटर को स्टोर कर सकते हैं, ओके, वो सारी बातें हमने देखी थी। और कहाँ कहाँ से हमें वाटर मिलता है, वाटर बॉडीज के बारे में हमने पढ़ा था। And now today we are going to learn water safe for drinking. मतलब जो भी पानी हम पीते हैं वो पानी हमारे लिए सेफ होना चाहिए, साफ सुथरा पानी होना चाहिए। If we drink contaminated water then we may fall ill, हम बीमार पड़ सकते हैं। Okay, so let's start. Try this, there are some activities. So take a glass half full of water, add a spoon plus, uh, spoonful of sugar to it and stir it with a spoon. अभी आपको क्या करना है students, यहाँ पर देखिए एक ग्लास लेना है और उस ग्लास में एक आप कांच की ग्लास लीजिए, ओके, एक ग्लास है तो ठीक है तो भी चलेगा, अगर आपके पास बहुत सारी कांच की ग्लास है तो एक ही बार में सारा एक्सपेरिमेंट हो जाएगा। What we have to do, हमें क्या क्या लगने वाला है। पहले सबसे पहले आप ग्लास को क्लीन कर दीजिए। हमें लगेगा कॉमन सॉल्ट, हनी शहद, वॉशिंग सोडा, कपड़े धोने का जो डिटर्जेंट होता है वो, पाउडर एलम, एलम मतलब फिटकरी जो होती है वो, टूरिटी ज्याला आपण मराठीमध्ये म्हणतो, सैंड मतलब रेत लगेगी, व्हीट फ्लोर मतलब आटा लगेगा गेहूं का, सॉडस्ट मतलब लकड़ी का भूसा, टर्मरिक पाउडर मतलब हल्दी का powder, okay, and some oil. अब देखिए हमें क्या करना है, what do you see, हमें क्या करना है, एक एक करके ग्लास में थोड़ा सा, जैसे आधा ग्लास पानी लेना है और फिर उसमें एक एक करके चीजें हमें मिलाते जानी है। तो हमें क्या क्या मिलाना है, देखिए सबसे पहले मान लीजिए हमने क्या क्या मिलाया, we add some sugar, हमने एक ग्लास लिया, उसमें आधा ग्लास पानी लिया और शुगर मिलाया, उसे चम्मच से अच्छे से मिक्स किया, तो शुगर पूरी तरह से वाटर के अंदर मिक्स हो जाएगी। वैसे ही साल्ट के साथ होगा, वॉशिंग सोडे के साथ होगा, एलम के साथ होगा। मतलब इनमें से आप किसी भी एक के साथ एक्सपेरिमेंट करके देखिए, या फिर एक एक करके आप कभी फर्स्ट टाइम शुगर ऐड कीजिए, फिर उसको फेंक दीजिए पानी को, दूसरा पानी लीजिए, फिर साल्ट ऐड कीजिए, फिर फेंक दीजिए, फिर तीसरा पानी लीजिए, ओके, थर्ड टाइम वाटर लीजिए, फिर उसमें वॉशिंग सोडा मिलाइए, अच्छे से मिक्स कीजिए, उसे फेंक दीजिए। उसके बाद एलम लीजिए, उसे मिक्स कीजिए, अच्छे से फेंक दीजिए। आप हर टाइम देखोगे कि वाटर पानी में जो मतलब ग्लास में जो वाटर है, ओके, जैसे ये ग्लास है और इसके अंदर जो पानी है, ओके, ये अभी भी ट्रांसपेरेंट रहेगा, हम ग्लास से आर पार देख पाएंगे, ओके।
ये वाटर का कोई भी कलर नहीं आएगा, वाटर जैसे के वैसे ही रहेगा। क्यों? Because they dissolve completely in water. ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वो पानी में डिसॉल्व हो जाते हैं। डिसॉल्व होना मतलब घुलना, डिसॉल्व होना मतलब घुलना। ओके, मराठीमध्ये विरघडणे म्हणतो आपण त्याला। ओके, विरघडणे समजते ना? हो, तर शुगर ही पाण्यात पूर्णपणे विरघडते। मीठ म्हणजे साखर, सॉरी साल्ट, मीठ हा पण पाण्यात पूर्णपणे विरघडते। वॉशिंग सोडा, एलम, तुरटी आणि कपडे धुण्याचे जे पाउडर आहे ते पण पाण्यामध्ये पूर्णपणे विरघडते। ये पूरी तरह से घुल जाता है। ओके, इसलिए हम उसे कहेंगे कि वो डिसॉल्व हो गया। तो इंग्लिश में उसे डिसॉल्व कहते हैं कंप्लीटली। जो चीज पानी में पूरी तरह से नहीं घुलती वो अपना कलर पानी में दिखाती है। जैसे but sand, sawdust, turmeric powder, जैसे रेत पानी में नहीं घुलती, रेत क्या होगी, ग्लास के बॉटम में जाकर बैठ जाएगी। ओके, उसके बाद सॉडस्ट, लकड़ी का भूसा जो है पानी का कलर बदल देगा। ओके, ब्राउनिश वाटर हो जाएगा। अगर आप टर्मरिक मतलब हल्दी पानी में मिलाते हो तो पानी का कलर पीला हो जाएगा। इस मतलब यहाँ पे इसे, इसमें इसका मतलब ये है कि हमें उनके प्रेसिपिटेट वहां पर हमें दिखाई दे रहे हैं, उसके बारीक बारीक पार्टिकल हमें दिखाई दे रहे हैं, इसलिए पानी का कलर जब वाटर होता है, ओके, वाटर में जब हम टर्मरिक मिला दे तो उसका कलर पूरी तरह से बदल जाता है। ओके, वो ट्रांसपेरेंट नहीं रहता, वो येलो कलर में पूरा हो जाएगा। इसका मतलब कि हल्दी जो है, टर्मरिक जो है, ये पानी में नहीं घुलती। जो चीज पा-, पानी में पूरी तरह से घुल जाती है, पूरी तरह से कंप्लीटली डिसॉल्व होती है, वो वाटर का कलर नहीं चेंज करती। एक बात ध्यान में रखिए, अगर आपने किसी चीज को वाटर में मिक्स किया और उसका कलर अगर चेंज हो गया वाटर का, तो वो वाटर में डिसॉल्व नहीं हुई है। Okay, oil do not disappear even stirring, they do not dissolve. अब मान लीजिए अगर आपने एक ग्लास लिया और ग्लास के, ग्लास में मान लीजिए यहाँ पर वाटर है और यहाँ पर अगर आपने ऑयल डाल दिया तो ऑयल के ड्रॉपलेट्स आप मतलब ऑयल की जो बूंदे हैं आप ऊपर ही देखोगे, एक ऊपर में वाटर ऑयल की लेयर बन जाएगी। ऑयल जो होता है ये पानी से हल्का होता है, इसलिए ये पानी के नीचे भी नहीं जाएगा, पानी में मिक्स भी नहीं होता है ये। तो ये अब नीचे आपको वाटर दिखाई देगा और ऊपर आपको ऑयल दिखाई देगा। Okay, some substance dissolve in water while some substance do not. तो बहुत सारे सब्सटेंस ऐसे होते हैं जो पानी में पूरी तरह से घुल जाते हैं और बहुत सारे सब्सटेंस ऐसे होते हैं जो पानी में पूरी तरह से नहीं घुलते। सिंपल सी बात है, आपने समंदर देखा होगा, सी आपने देखा है, समंदर में पानी का कलर कैसा होता है, वैसा ही होता है जैसा हम हमेशा देखते हैं। There is no colour of water. Okay, अब मान लीजिए नमक का कोई कलर होता, मान लीजिए नमक अगर रेड कलर का होता, ओके, तो पूरा समंदर रेड हो जाता। क्यों? क्योंकि जो समंदर है, ओके, जो सी है, ओशियंस है, ये तो साल्टी होते हैं। अंडरस्टैंड? तो जो चीज पानी में पूरी तरह से डिजोल्व हो जाती है वो वाटर का कलर चेंज नहीं करती। अब आपके लिए एक एग्जाम, एक क्वेश्चन है आपके लिए, मेरे तरफ से जीके का क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है कि what are, what is the colour of salt. Salt का कौन सा कलर होता है, इसका मुझे आंसर चाहिए। ओके, और दूसरी बात, हमने लेसन नंबर टू पढ़ा था, ओके, एनिमल्स के बारे में, तो उनमें एक क्वेश्चन था कि जो एनिमल्स होते हैं या बर्ड्स होते हैं, कुछ बर्ड्स और एनिमल ऐसे जो अंडे देते, कुछ नहीं देते, और जो अंडे देता है वो दूध नहीं देता, जो दूध देता है वो अंडे नहीं देता। आपको यहाँ पर एक क्वेश्चन है, find the name of that animal who give both milk as well as egg. एक ऐसा एनिमल का नाम बताइए जो अपने बच्चे पैदा करने के लिए अंडे देता है पर अपने बच्चों को दूध भी पिलाता है। ऐसा एक एनिमल है जो दोनों प्रॉपर्टी शो करता है, उसका नाम कमेंट बॉक्स में मुझे चाहिए। Okay, so the substance that dissolve in water spread throughout the water. When salt dissolve in water, the water in the container taste uh, salty. When sugar dissolve in water taste sweet. तो देखिए, जो भी चीजें पानी में घुल जाती है वो पानी के साथ पूरी तरह से फैल जाती है, पानी का कलर नहीं बदलती और उस वाटर के टेस्ट को चेंज कर दी है। When we add sugar in the water, the water become sweet. When we add salt in the water, the water become salty. Okay, so a new term, एक नई चीज आपके लिए, सॉल्यूशन। सॉल्यूशन मतलब क्या है? किसी भी दो या तीन चीज को मिक्स कर कर एक नया सब्सटेंस बनाना, उसे हम सॉल्यूशन कहते हैं। Okay, so when substance dissolve in water, जब पानी, कोई सब्सटेंस, कोई पदार्थ, कोई वस्तु, कोई चीज जब पानी में पूरी तरह से डिसॉल्व हो जाती है, a mixture of that substance and water is form, तो उस सब्सटेंस का मिक्सचर और वाटर बनता है। जैसे मान लीजिए कि ये ग्लास है और इस ग्लास में हमने साल्ट मिक्स कर दिया, पहले यहाँ पर सिर्फ वाटर था, यहाँ पे था वाटर, अब हमने इसमें साल्ट ऐड कर दिया, तो इसे हम क्या कहेंगे? Salty water. हम इसे सिर्फ वाटर कहेंगे क्या? नहीं, हम इसे साल्टी वाटर कहेंगे। मतलब ये एक सोल्यूशन बन गया साल्टी वाटर का। समझ में आ गया? So the mixture is called of solution of that substance. तो मिक्सचर मतलब क्या है? ये एक मिक्सचर है वाटर का और साल्ट का, और वाटर और साल्ट के इसी मिक्सचर को हम सॉल्यूशन इस नाम से जानेंगे। Okay, if, if someone get loose motion, यदि किसी को लूज मोशन हो जाए, लूज मोशन पता है ना, बार बार जाना पड़ता है। ओके, सो अगर किसी को लूज मोशन हो जाए, we give them solution of salt and sugar to drink. देखिए एक बात आपको हमेशा ध्यान में रखना students, O R S, okay, oral rehydration solution. ये जो ओ आर एस होता है ये मेडिकल में, दवाई दुकान में मिलता है, फार्मेसी में मिलता है। पर मान लीजिए कभी आप किसी प्रॉब्लम में फंस गए, आप मेडिकल नहीं जा सकते या रात का समय आपके पास नहीं है, तो कभी भी अगर लूज मोशन लगे तो ध्यान में रखिए हमारे घर में साल्ट और शुगर हमेशा प्रेजेंट होता है। ओके, तो साल्ट और शुगर का मिक्स करके पानी में मिलाकर उसे पी लीजिए, ये एक ओ आर एस का काम करेगा और आपके लूज मोशन को बंद कर, कर देगा। ओके, सो दिस, और तब तक पीते रहिए जब तक ये लूज मोशन बंद ना हो जाए। This solution is called O R S. इसी सॉल्यूशन को हम ओ आर एस कहते हैं। इसका फुल फॉर्म है oral rehydration solution. Okay, a patient in hospital is sometime put on saline. जो पेशेंट होते हैं हॉस्पिटल में उन्हें सलाइन दी जाती है, जैसे यहाँ पर आप सलाइन की बॉटल देख रहे होंगे, ओके, उन्हें सलाइन लगाई जाती है। That is an solution of salt in water. ये एक तरह का सॉल्यूशन है नमक और पानी का। Okay, sometime other medicine may also given through the saline. कई बार ऐसा होता है कि इस इस सलाइन में इंजेक्शन लगा दी जाती है। ओके, इंजेक्शन लगा दी जाती है, इस इंजेक्शन के अंदर जो पूरी दवाई होती है इस सलाइन के अंदर चली जाती, डाल दी जाती है, और फिर वो जो दवाई होती है वो हमारे इस, अ, सलाइन के इस केबल के थ्रू हमारे बॉडी के अंदर एंटर हो जाती है। So there's are example of useful solutions, these are example. तो ये जो है कुछ एग्जाम्पल है सॉल्यूशंस के। Do you know sea water is salty to taste because it is nothing but solution of salt that occurs naturally. We cannot use sea water for drinking. देखिए समुद्र का जो पानी है सी वाटर, ये साल्टी होता है। क्यों? क्योंकि उसमें साल्ट का सॉल्यूशन मिक्स है और ये साल्ट का सॉल्यूशन अपने आप नेचुरली बनता है। और ये जो साल्ट का सॉल्यूशन जो बनता है ये किससे बनता है? डर्टीनेस, गंदगी से बनता है, क्योंकि पूरे अर्थ की गंदगी जो है वो समंदर में जाके ही मिलती है। समझ में आया? So We can not use sea water for drinking. हम समंदर का पानी ड्रिंकिंग के लिए यूज नहीं कर सकते और नहीं करते। इवन हम सी वाटर को फिल्टर भी नहीं करते। मान लीजिए जो लोग समुद्र किनारे रहते हैं तो ऐसा नहीं है कि उन्हें पानी की कोई कमी नहीं है, उन्हें पीने के पानी की बहुत कमी होती है। समझ में आ रहा है? उन्हें पीने के पानी की कमी होती है। बाकी यूजेस के लिए वाटर बहुत सारा होता है, पर पीने के पानी की कमी होती है क्योंकि समंदर का पानी पिया नहीं जा सकता। अगर कोई कोई पर्सन अगर समंदर में है और वहां पे उसके पास दूसरा कोई पानी नहीं है पीने के लिए, और उसने अगर दिन भर सी वाटर, साल्टी वाटर अगर उन्होंने इनटेक किया तो उन्हें डिहाइड्रेशन हो जाएगा, तबीयत खराब हो जाएगी, बीमार हो जाएंगे और लंबे समय तक पीते रहे तो उनकी डेथ भी हो सकती है। Okay, so sea water is not useful for drinking, remember it. Water is of different well may have different taste. अलग अलग कुओं में जो पानी होता है उन सबका टेस्ट जो होता है अलग अलग होता है। So why is that so, ऐसा क्यों होता है, आइए देखते हैं। Some substance from the ground dissolve in water. हम जब पानी जो कुएं में जमा होता है तो बहुत सारे सब्सटेंस मिट्टी में दबे हुए होते हैं, उन सब्सटेंस का टेस्ट पानी के साथ आ जाता है। तो अलग अलग तरह के सब्सटेंस मिट्टी में दबे हुए होते हैं, पानी उन सब्सटेंस से गुजरते हुए आता है, उन सब्सटेंस का टेस्ट लेते हुए आता है, मतलब टेस्ट अपने साथ लाता है। इसलिए हमें अलग अलग टेस्ट हर कुएं का, बोरवेल का दिखाई देता है या फिर लग, लगता है। They give a taste to the well water but if there is nothing dissolve in water. अब मान लीजिए पानी में अगर कुछ भी डिसॉल्व नहीं है तो पानी का जो टेस्ट रहेगा वो नहीं रहे, मतलब टेस्टलेस। जो प्योर वाटर होता है वो टेस्टलेस होता है। आपने स्टैंडर्ड थर्ड में पढ़ा था, आपने स्टैंडर्ड थर्ड में क्या पढ़ा था? Water has no smell, no taste and no colour. ये तीन चीजें आपने पढ़ी थी। वाटर का कोई स्मेल नहीं होता, वाटर का कोई टेस्ट नहीं होता, वाटर का कोई कलर नहीं होता। पर कौन सा वाटर? जो प्योर वाटर है। इम्प्योर वाटर का कुछ भी हो सकता है, उसमें टेस्ट भी होगा, कलर भी होगा, ओके, और वो हमारे लिए पीने लायक नहीं होता है। When we remove the lid of soda water bottle, आपने कभी Coke, Thums Up, Pepsi, Sprite या सोडा कभी पिया होगा, तो जब भी हम उसके बॉटल की कैप को ओपन करते हैं तो उस बॉटल से बबल्स निकलना शुरू हो जाते हैं, और हमने उसे शेक करके अगर तुरंत खोल दिया तो पूरा का पूरा बाहर हो जाता है। ऐसा क्यों होता है? देखिए, bubbles fizz out it to make soda water. A gas called carbon dioxide is dissolve in water. एक गैस होती है कार्बन डाइऑक्साइड गैस। ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस पानी के अंदर प्रेशर से ठूस ठूस के भरी जाती है। ओके, जैसे ही हम उसे खोलते हैं तो वो जो गैस है वो बाहर निकलने की कोशिश करती है। जब वो बाहर निकलती है तो बबल्स बनाते हुए बाहर निकलती है। When the lid is remove the pressure reduce, जैसे ही हम बॉटल का ढक्कन खोल देते हैं प्रेशर कम हो जाता है और वो गैस बबल्स के फॉर्म में आउट हो जाती है। Now try this, fill a large container with water, collect the following articles. देखिए स्टूडेंट्स, हमें क्या करना है कि हमें एक लार्ज बड़ा कंटेनर लेना है। कांच का बीकर आप लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है क्योंकि उससे हमें ट्रांसपेरेंट दिखाई देता है, और नहीं है ग्लास कांच का बीकर तो आप बड़ी सी बकेट या टब यूज कर सकते हैं। हमें क्या क्या यूज करना है देखिए यहाँ पर हमें हम अपने कंपास बॉक्स से eraser, pencil, sharpener, rubber band और कंपास, कंपास मतलब ये जिसे हम डिवाइडर कहते हैं, इट्स अ कंपास, इसका हम यूज कर सकते हैं, इसे हम लेंगे। अगर हमें अपने घर से कुछ लेना है तो स्टील स्पून मतलब स्टील का चम्मच, कोई प्लास्टिक का चम्मच, okay, groundnut shells, iron nail, screw, coin, कुछ भी हम ले सकते हैं। और अगर हमें घर से बाहर कोई चीजें कलेक्ट करनी है तो हम स्टोन, लिटिल ट्विग्स मतलब छोटी छोटी जो घास होती है वो, पत्तियाँ और मिट्टी, सॉइल, हम इनका यूज कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, ये सारी चीजें बीकर के अंदर डाल देंगे। जैसे ही हम बीकर के अंदर डालेंगे तो you will see that some things are floating on the upper side of water and some things are deep inside the water. Okay, तो कुछ अ, ऐसी रहेगी, कुछ, अ, सब, कुछ चीजें ऊपर तैरती रहेंगी और कुछ चीजें सिंक हो जाएँगी, अंदर डूब जाएगी। ओके, अब ऐसा क्यों होता है? कुछ चीजें पानी के अंदर रहे, ऊपर तैर रही है, कुछ चीजें पानी के अंदर डूब गई है। ऐसा इसलिए होता है कि सभी सब्सटेंस की एक डेंसिटी होती है। अब डेंसिटी ये वर्ड आपके लिए नया है, ओके, और इस वर्ड का, इस वर्ड के बारे में आपके बुक में कहीं नहीं लिखा हुआ है, पर जब आप बड़ी क्लासेस में जाएँगे आप डेंसिटी के बारे में पढ़ेंगे। हर चीज की एक डेंसिटी होती है, जिसकी डेंसिटी वाटर से ज्यादा होगी वो पानी के अंदर चला जाएगा, जिसकी डेंसिटी वाटर से हल्की होगी वो पानी के ऊपर तैरेगा। देखिए एक सिंपल सा एग्जांपल है, अगर आपको हल्का फुल्का वजन दिया जाए तो आप उसे ऊपर तक उठा लोगे, पर आपको बहुत ज्यादा हैवी वेट अगर दिया जाए तो आप उसे ऊपर उठा ही नहीं पाओगे। तो जो ज्यादा हैवी रहेगा वो पानी के अंदर डूब जाएगा और जो ज्यादा हल्का रहेगा वो पानी के ऊपर तैरेगा। अब इसका मतलब ये नहीं है, देखिए जो चीजें पानी के ऊपर तैरती वो तैरेगी क्या है कितनी भी बड़ी हो। जैसे मान लीजिए pencil, pencil is made from wood, ये लकड़ी से बनती है, ओके। अब लकड़ी आप पूरा का पूरा एक पेड़ ले लीजिए और उसे पानी में डाल दीजिए किसी नदी में या समंदर में, तो वो तैरेगा क्योंकि वो लकड़ी है, ओके, वुड है। तो density of wood is lesser than water and density of iron is more than water. तो जैसे लोहे की चीज है, ओके, कोई हैवी या फिर सॉइल है, स्टोन है, ये पानी के अंदर सिंक हो जाएंगे और जो हल्के होते हैं पानी से वो पानी के ऊपर ही तैरते रहेंगे। So the things that float are lighter than water. तो जो पानी के ऊपर तैर रहा है वो पानी से हल्का होता है। The things that sink are heavier than water. जो पानी के अंदर डूब गया वो पानी से भारी होता है। इस दोनों बातों को आप ध्यान में रखिए, जो पानी में तैरेगा वो पानी से हल्का, जो पानी में डूब गया वो पानी से भारी। तो वाटर अपने खुद से भारी चीज को तो नहीं संभाल पाएगा, जैसे हम खुद से भारी चीज को नहीं उठा सकते ना, वैसे वाटर भी खुद से भारी चीज को नहीं संभाल पाएगा। So next, take some muddy water in a beaker. अभी हम क्या कर, हमें क्या करना है, एक बीकर लेना है, कांच का बीकर, और उसके अंदर हमें कीचड़ वाला पानी डाल देना है। Now allow this beaker to stand still for 4 और 5 आवर्स। अब क्या करना है, इसको अच्छे से मिक्स कर देना है मडी वाटर को, और उसके बाद उसे 4 से 5 घंटे के लिए खुला छोड़ देना है। After 4 to 5 hours you will see that so many particles are sink. Okay, आप देखोगे कि नीचे ये सेडिमेंट हो जाएगा इनका। देखिए, the pictures of soil sink in water and form a layer और सेडिमेंट एट the bottom. तो नीचे में कुछ चीजें जो बची हुई है, कुछ पानी के नीचे दिखाई देगा, उसे हम कहेंगे सेडिमेंट। वो सेटल डाउन हो गया, नीचे जाके बैठ गया। कुछ ऐसा सब्सटेंस होगा, कचरा जो ऊपर तैर रहा है। What does this tell us, ये हमें क्या बताता है? देखिए, particle of soil are heavier than water. मिट्टी जो होती है पानी से ज्यादा भारी होती है, but because they are very small they take long time to settle to bottom of the water. तो ये जो मिट्टी हमने ली है, मिट्टी बारीक होती है, चूरी होती है, चूरा होती है, तो वो चूरा होने के कारण काफी ज्यादा हल्की हो जाती है, इसलिए उसे पानी में नीचे बैठने में काफी समय लगता है, इसलिए इस पानी को साफ होने में टाइम लगेगा। So leaves, twigs etcetera lighter than water. जैसे पत्तियां है या फिर घास है, तनस है, ये क्या होगी, ट्विग्स वगैरह, ये वाटर से हल्की होंगी, इसलिए ये पानी के ऊपर ही तैरती रहेगी, ये नीचे नहीं जाने वाली है। Now the water appear much clean, cleaner and transparent than it was. अब आप देखेंगे कुछ समय के बाद कि आपको पानी और ज्यादा क्लियर दिखाई देगा। अब देखिए ये वाटर ट्रांसपेरेंट दिखाई दे रहा है, कुछ कचरा मतलब जो सॉलिड पार्टिकल है वो नीचे बैठ गया और कुछ जो रबिश है, जो कचरा है वो ऊपर तैर रहा है, तैर रहा है, फ्लोट हो रहा है। The process of allowing heavier particle to settle to the bottom of still water is called settling. तो मान लीजिए कि कुछ ऐसा, जैसे हमने यहाँ पर क्या किया था कि मिट्टी वाला, कीचड़ वाला पानी ले लिया था, मडी वाटर ले लिया था और उसे हमने कुछ देर के लिए छोड़ दिया, ओके, और धीरे धीरे सारे पार्टिकल बॉटम में जाकर बैठ गए। तो ये प्रोसेस किया हमने, कौन सी प्रोसेस किया हमने, कचरे को नीचे बिठाने की प्रोसेस किया, मिट्टी को नीचे बिठाने की प्रोसेस किया। इस प्रोसेस को हम सेटलिंग कहते हैं। समझ में आया?
<clears throat> To settle the bottom of still water is called settling. तो किसी भी चीज को पानी के नीचे जाकर बिठाल देना, इसे हम कहेंगे सेटलिंग। ये नीचे सेटल डाउन हो गए, नीचे जाकर बैठ गए। So without disturbing the sediment pour the water above it into two smaller beaker. अब क्या कीजिए, इस पानी को आपको डिस्टर्ब नहीं करना है और धीरे से इस पानी को दूसरे छोटे बीकर में ले लेना है। Okay, even though this water appear much cleaner than before. अब आप देखेंगे कि ये पानी आपको पहले से ज्यादा क्लीन दिखाई दे रहा है। इसके ऊपर का जो तैरता हुआ कचरा है वो हमें निकाल देना है। These are still some fine particle of soil and some rubbish floating on it. अभी भी आप देखोगे कि इसके ऊपर अभी भी कुछ कचरा तैर रहा है और कुछ बारीक बारीक पार्टिकल्स जो है वो अभी भी पानी में मिक्स है। Now carry out following experiment using this two beakers. अब इस बीकर से देखिए हमें क्या एक्सपेरिमेंट करना है। Take a piece of alum and swirl it once in water in first beaker. अभी आपको दो बीकर लेने हैं, आइए आगे देखते हैं। देखिए यहाँ पर क्या किया है, दो बीकर लिया गया। एक बीकर में अब ये पानी जो है, पहले वाला जो बीकर था उसके वाटर को हमने दोनों दो छोटे बीकर में हाफ हाफ ले लिया। अब आप देखेंगे कि अभी भी पानी पूरी तरह से क्लीन नहीं हुआ है। फिर हम क्या करेंगे, एलम ले लेंगे। एलम मतलब फिटकरी, मराठी मध्ये तुरटी ज्याला म्हणतो। उसको हम पानी में अच्छे से घुमाएंगे थोड़ी देर तक के, और घुमा के छोड़ उस फिटकरी को बाहर निकाल लेंगे। आप देखोगे कि जितने भी पार्टिकल है वो ज्यादा हैवी हो जाएंगे और बहुत जल्दी वो पूरा का पूरा पानी क्लीन हमें दिखाई देगा, सारा का सारा कचरा नीचे बैठ जाएगा। पर जो तैर रहा है वो तैरते रहेगा, जैसे पत्तियां वगैरह वो। So take another beaker, place a tea strainer over it, fold a piece of fine cotton cloth into 4 layer, make it moist and spread it over the strainer. Now pour the water into beaker 2 in thin stream on the folds of the cloth. मतलब अब हमें क्या करना है कि हमें एक बीकर ले लेना है और उसमें हमें जो चाय छन्नी होती है, टी स्टेनर, ओके, चाय गाळणी ज्याला आपण मराठीमध्ये म्हणतो, उसका हमें यूज करना है, ओके। या फिर आप 3 से 4 फोल्ड वाला एक कपड़ा या रुमाल यूज कर सकते हैं, उसमें इस पानी को पूरा छान देना है। You will see that the water is completely clean now. The rubbish and soil particle remain on the cloth. जितने भी कचरा और मिट्टी के जो पार्ट रहेंगे वो कपड़े के ऊपर जम जाएंगे, कपड़े के ऊपर रह जाएंगे। And the water collect in the beaker below it's look transparent. और नीचे जो आप वाटर देखेंगे ये पूरी तरह से रहेगा कैसा, ट्रांसपेरेंट रहेगा। So what does this tell us, ये हमें क्या सिखाता है, ये बात हमें क्या सिखाती है। So if we If, if we strain muddy water, it help to make it clean. This process is called filtration. तो देखिए, अगर हमारे पास कीचड़ भरा पानी भी है तो भी हम उसे साफ कर सकते हैं, और कीचड़ भरे पानी को साफ करना, इसे हम कहते हैं फिल्ट्रेशन। आजकल तो सभी के घर में ज़्यादातर आरओ दिखाई देते हैं और आरओ वाला पानी पीते हैं, पर ध्यान में रखिए आज भी मटके वाला पानी ज़्यादा यूज़ कीजिए। मेरे घर में भी आरओ है, पर हम पानी को आरओ से बाहर निकालने के बाद उसे हम मटके के अंदर डालते हैं और बाद में मटके वाला पानी पीते हैं। ओके, ज्याला मराठीमध्ये घड़ा जो म्हणतो, माटीचा घड़ा, ओके, उसका पानी पीते हैं, वो ज़्यादा अच्छा होता है। After doing this experiment, throw the water into the soil and wash your hand with soap and clean water. ये सब हो जाने के बाद भाई साफ सुथरे हो जाइए, अपने हाथ अच्छे से धो लीजिए। नाउ अ न्यू टर्म, एक नई चीज आपको सीखने मिलेंगी, पोर्टेबल वाटर। पोर्टेबल वाटर मतलब, पोर्टेबल वाटर मतलब क्या होता है? जो पानी पीने के लिए होता है, पीने के लिए यूज के लिए होता है, जो पानी पीने के लिए सेफ होता है, सुरक्षित पानी जो होता है हमारे लिए, हमारे लिए पीने के लिए। देखिए हार्मफुल वाटर भी होते हैं और सेफ वाटर भी होता है। जो पानी गंदा रहेगा उसे पिएंगे तो ये हमारे लिए हार्मफुल रहेगा, और जो पानी सेफ रहेगा, क्लीन रहेगा, क्लीन रहेगा वो हम पिएंगे तो वो हमारे लिए सेफ रहेगा। तो जो पानी पीने के यूजफुल होता है, पीने के लायक होता है, उसी पानी को हम पोर्टेबल वाटर कहते हैं। So water that does not endanger our health in any way when we drink it is called safe drinking water और पोर्टेबल वाटर। मतलब ऐसा पानी जो हमारे लिए हेल्थ के लिए अच्छा है, जिसके कारण हमारी हेल्थ पर कोई बुरा प्रभाव नहीं पड़ेगा, ऐसे पानी को जो पिया जाता है, ऐसे पिए जाने वाले पानी को ही हम पोर्टेबल वाटर कहते हैं। We have seen some method of making muddy water clean and transparent. However, however, such water may still not be potable. देखिए अभी हमने देखा है कि बहुत सारे पानी को हमने ट्रांसपेरेंट कर दिया, ओके, पर ऐसा नहीं है कि मड वाले पानी को आपने छान लिया, ट्रांसपेरेंट कर लिया, अब ये पानी आपके लिए पीने लायक है। नहीं, मडी वाटर आपने छान तो लिया है, वो आपको ट्रांसपेरेंट तो दिख रहा है। अब आप सोचोगे कि पानी पूरा क्लीन हो गया है, अब ये हमारे लिए पीने लायक हो चुका है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। वो पानी अभी भी हमारे लिए पीने लायक नहीं है, क्योंकि वाटर में उससे भी छोटी चीज डिसॉल्व होती है जो हम पर इफेक्ट करती है, दैट इज जर्म्स। अभी भी उस पानी में जर्म्स है, उस जर्म्स को किल करना बहुत जरूरी है। So can you tell in rainy season the water of river and stream become muddy.
Why do not drink that water? जब बारिश होती है, सड़क पर जो पानी गिरता है वो पूरा कीचड़ से भर जाता है। हम उस पानी को क्यों नहीं पीते? क्योंकि हमें पता है ज़मीन में काफ़ी तरह के अलग अलग बैक्टीरियाज होते हैं, वो सब वाटर के साथ मिक्स है, वो भी हमारे अंदर चले जाएंगे तो हम बीमार हो जाएंगे, इसलिए हम वो पानी नहीं पीते। When on an excursion if you find that water of spring और well there has a bad smell, would you drink it? मान लीजिए कि किसी कुएं में या फिर किसी स्प्रिंग में, झरने में या वाटर सोर्स में कहीं से पानी निकल रहा है और उस पानी को आप पीने की कोशिश कर रहे हो, पर पीने से पहले आपको उस वाटर से बैड स्मेल आ रही है, गंदी स्मेल आ रही है, क्या आप उस पानी को पीना पसंद करोगे? बिल्कुल नहीं, कोई भी ऐसे पानी को पीना नहीं चाहेगा। Now next, water safe for drinking, potable water. अभी हम पढ़ने वाले हैं पोटेबल वाटर के बारे में, मतलब वो वाटर जो पीने के लिए हमारे लिए सेफ होता है। So drinking water must be safe for our health. जो भी पीने लायक पानी होता है वो हमारे लिए हेल्थ के लिए सेफ होता है। कैसा होता है स्टूडेंट्स? हमारे हेल्थ के लिए सेफ होता है। Pure water has no taste. जो वाटर प्योर होते हैं, ओके, जो गंदे नहीं होते, साफ सुथरे होते हैं, उनका ना कोई टेस्ट होता है, ना स्मेल होता है, ना कलर होता है। ये बात हमने थर्ड स्टैंडर्ड में ही पढ़ी थी। If water has a colour और a foul smell, one must avoid drinking it. मान लीजिए अगर पानी से किसी तरह की बदबू आ रही है, कोई स्मेल आ रही है, उसमें कुछ अलग कलर मिक्स दिखाई दे रहा है, या फिर वो मडी दिखाई दे रहा है, ओके, या फिर उसका कुछ अलग टेस्ट आ रहा है, तो वो वाटर अच्छा नहीं है, वो पीने लायक नहीं है। It can make us ill, वो हमें बीमार कर सकता है। When we get muddy water during the rain, we allow it to settle before using it. जब भी हमें बरसात में मडी वाटर मिलता है तो हम उस वाटर का यूज नहीं करते, हम कुछ पहले ट्राई करते हैं कि उसका पूरा जो मड है वो पूरी तरह से नीचे बैठ जाए। बरसात के समय नदियों का पानी मडी हो जाता है, पर जब बारिश खत्म हो जाती है तो नदी का पानी क्लियर होता हो जाता है ना। If necessary we use alum और वी फिल्टर द वाटर. अगर पानी पीना ऐसे में ज़रूरी ही है, आपको कहीं पानी नहीं मिल रहा है, फिर आपके पास कोई दूसरा चारा नहीं है, ओके, आपको कीचड़ वाला ही पानी पीना है, तो आपको सबसे पहले उसे फिल्टर करना पड़ेगा, और अगर एलम है तो उसका यूज जरूर कीजिए। Its muddiness disappear and the water looks clean and transparent. Can we say that it is now safe for drinking?
Let us learn some more about this. देखिए, अगर आपको पानी, आपने कीचड़ से पा, पा, पानी निकाल, आपने कीचड़ वाला पानी लिया, पानी को छान लिया, कीचड़ निकाल दिया, वाटर एकदम आपको क्लीन दिखाई दे रहा है, तो क्या वो पानी पीने लायक है? तो नहीं। क्यों नहीं है? माइक्रो मीन्स छोटे छोटे, बहुत स्मॉल, इतने छोटे कि हमारे आंखों से नहीं दिखाई देते, ऐसे ऑर्गेनिज्म। ओके, ऑर्गेनिज्म क्या है? Very very small living thing, micro organism मतलब छोटे छोटे जीव, कीटाणु, ओके, जर्म्स। आप देखते हो ना टीवी में, जैसे अभी कोरोना की बात चल रही है तो कोरोना इतना छोटा जर्म्स है वो हमें दिखाई नहीं देता, पर होता है, है ना। सो ऐसे छोटे छोटे जर्म्स होते हैं। सो माइक्रो ऑर्गेनिज्म और living thing that can not be seen by the naked eye, हम जिसे अपनी खुली आंखों से नहीं देख सकते, ऐसे छोटे छोटे जर्म्स होते हैं। और वो अगर जर्म्स पानी में है तो वाटर का ना आपको टेस्ट समझ में आएगा ना स्मेल समझ में आएंगी, है ना। जैसे मान लीजिए कि आपने कोई पानी लिया है, उसे छान लिया है, ओके, पर उसकी जो जर्म्स किलिंग की प्रोसेस नहीं हुई है, तो ऐसे वाटर में भी कई बार उसकी स्मेल नहीं आएगी, टेस्ट भी नहीं आएगा, ओके, और कलर भी उसका ट्रांसपेरेंट रहेगा, पर वो डर्टी होता है, उसमें जर्म्स होते हैं। A living things that cannot be seen by the naked eye or even magnifying glass, it's called microorganism. मतलब आपको मैग्नीफाइंग ग्लास से भी वो नहीं दिखेंगे, इतने छोटे होते हैं। माइक्रोस्कोप क्या है? An instrument for looking at a very very small thing which we cannot see with our eyes or even through magnifying glass. Microscope मतलब होता है एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट, एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट जिसमें हम जर्म्स को देख सकते हैं। क्या कर सकते हैं? जर्म्स को देख सकते हैं। ऐसे इंस्ट्रूमेंट को हम मैग्नीफाइंग ग्लास कहते हैं। Do you know, sorry magnifying glass नहीं, माइक्रोस्कोप कहते हैं। ओके सॉरी। <clears throat> तो देखिए स्टूडेंट्स, ये है माइक्रोस्कोप। यहां पर ये जो ग्लास दिखाई दे रहा है आपको स्टूडेंट्स, यहां पर, यहां पर किसी चीज को रखा जाता है जिसे आप देखना चाहते हैं। मान लीजिए आप वाटर में कितने तरह के कीटाणु होते हैं, ओके, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, वो देखना चाहते हैं, तो उस वाटर की एक बूंद को यहाँ रख दीजिए और यहाँ से देखिए। और ये जो होते हैं, ये जो तीन आपको दिखाई दे रही है लेंस है, उसके हिसाब से सेट करना होता है कि हमें कितना जूम करना है उसे, उससे आप देख सकते हैं। <clears throat> If we take bit of yogurt or drop of buttermilk on a glass slide and place the slide under a microscope, we see very tiny living things.
जब हम दूध का या फिर दही के एक बूंद अगर लेते हैं और उसे रखते हैं तो हमें छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसमें दिखाई देते हैं। They called micro organism. This micro organism convert milk into yogurt. ये जो छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म दूध में होते हैं ये दूध को दही बनाने में मदद करते हैं। ये हमारे लिए अच्छे माइक्रो, देखिए माइक्रो ऑर्गेनिजम्स अच्छे भी होते हैं बुरे भी होते हैं। जो हमारे लिए यूजफुल है वो अच्छे हैं, जो हमारे लिए हार्मफुल है वो बुरे हैं। तो दूध में जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं मिल्क में, जो मिल्क को यगर्ट में मतलब दही में कन्वर्ट कर देते हैं, they are useful for us. Okay, so but all micro organism are not useful. बाकी के दूसरे जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है वो हमारे लिए यूजफुल नहीं होते। Some micro organisms cause disease. कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के कारण डिसीज होती है, बीमारियां होती है। When they enter our body they are said to be harmful micro organism. जब ऐसे हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हमारे बॉडी के अंदर जाते हैं तो वो हमें बीमार कर देते हैं। ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को हम कहेंगे harmful bacterias, harmful micro organism. Okay, now next, there are numerous kind of micro organism around us. हमारे आसपास कई हजारों प्रकार के माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं। They are in the soil, water, air, on rock, that is everywhere and everywhere, anywhere and everywhere. वो कहाँ पर भी हो सकते हैं, कहीं पर भी हो सकते हैं। Even in harmful micro organism, जैसे देखिए अभी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ये मेरे हाथ है, आपको पता है मेरे हाथों में भी और आपके हाथों में भी अभी भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है। इसलिए जब भी हम कुछ चीज खाते हैं तो पहले अपने हाथों को अच्छे से क्लीन कर लेते हैं। Even it micro if microorganisms are present in water, we are not be able to see them. Microorganisms अगर पानी के अंदर रहेंगे तो भी हम उन्हें देख नहीं पाते। Now though the water will such microorganisms looks transparent. ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो पानी में होते हैं वो ट्रांसपेरेंट होते हैं, वो दिखाई नहीं देते, वो पानी के ही कलर के होते हैं। Would be it would it be safe for drinking? तो क्या ऐसा पानी आपको पीने के लिए सेफ रहेगा? बिल्कुल नहीं। जो वाटर दूषित है, जिसमें माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है, वो हम पानी नहीं पी सकते। You may know that during the rainy season we often hear of an outbreak of diarrhoea और गैस्ट्रिक्स। ये दो तरह की बीमारियां हैं जो बारिश में सबसे ज्यादा होती है लोगों को। अगर हम गंदा पानी पीते हैं, साफ पानी नहीं पीते, तो हमें या तो डायरिया हो जाएगा या फिर गैस्ट्रिक हो जाएगा।
At such time we need to boil the water that has been clean by settling and filtration. तो अगर ऐसा कुछ हो रहा है और हमारे पास फिल्टर करने के लिए कुछ नहीं है या फिर हमें गवर्नमेंट के थ्रू टैप वाटर मतलब फिल्टर वाटर नहीं मिल रहा है, तो आप मड्डी वाटर को कलेक्ट करके सबसे पहले उसे फिल्टर कीजिए, साफ कीजिए और उसके बाद उसे उबालिए और फिर उसे पीजिए, तो वो आपके लिए सेफ रहेगा। क्योंकि क्योंकि फिल्टरेशन से तो उसका गंदगी हट जाएगी, कीचड़ हट जाएगा और उबालने से उसके जर्म्स मर जाएंगे। Only then does it become safe for drink, तभी वो पीने के लिए यूजफुल हो सकता है। Boiling the water kill the micro organism in it and prevent disease. इसलिए पानी को उबालिए, उसके माइक्रो ऑर्गेनिज्म को मारिए और बीमारी से बचिए। आप डायरेक्ट नदी का भी पानी हमें डायरेक्ट नहीं पीना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो नदी में जाते हैं, नहाते हैं, उनकी बॉडी की पूरी गंदगी वहीं पे निकल जाती है। कुछ लोग तो नहाते नहाते ये भी कर देते हैं और कुछ लोग तो सुबह सुबह ये भी करने जाते हैं। ओके, आपको समझ में आ गया होगा मैं किस चीज़ की बात कर रहा हूँ। और फिर वही उस पानी में मिक्स हो जाता है और वो गंदे पानी में हम नहाते हैं और उसी को पीते हैं, तो ये हमारे लिए हार्मफुल है। अगर मान लीजिए आपको नदी का पानी, रिवर वाटर अगर पीना भी है तो उसे लाकर आप सबसे पहले घर में बॉईल कीजिए और फिर आप पीजिए, तो वो आपके लिए सेफ रहेगा। सम सब्सटेंस हमने ये some substance do not dissolve in water, what could be the advantages of this. कुछ सब्सटेंस ऐसे होते हैं जो पानी में घुलते नहीं है, तो जो सब्सटेंस पानी में घुलते नहीं है उसके फायदे क्या है? देखिए, वाटर का कोई कलर नहीं होता, तो हमें जिस कलर का पानी चाहिए हम उस कलर का पानी बना सकते हैं। वाटर को ग्रीन कर सकते हैं, रेड कर सकते हैं, येलो कर सकते हैं, व्हाइट कर सकते हैं, कैसे भी कर सकते हैं। ओके, तो ये हमारे लिए एक बेनिफिट है कि हम वाटर को कलरफुल बना सकते हैं और उस कलर का हम अलग-अलग काम के लिए यूज कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारे बेनिफिट्स है। Mother had bought some cumin seed jeera from the shop. Mummy ने शॉप से जीरा खरीद के लाया, but some sand got mix with it. पर उन्होंने घर में लाने के बाद पता चला कि अरे इस जीरे में तो रेती मिक्स है। Mother want to jeera seed clean. अब मदर जो है वो जीरा सीड को क्लीन करना चाहती है। क्या इसके उपाय है? सिंपल सा उपाय बताऊं, बहुत सिंपल सा। जीरा जो है वो हल्का होता है, ये पानी में तैरता है। आप एक काम कीजिए, एक कटोरी लीजिए बड़ी सी, उसमें जीरा, उसमें पा, पानी डाल दीजिए। पानी डालने के बाद धीरे धीरे जीरे को उस पानी के ऊपर छोड़िए, धीरे धीरे छोड़ना है, तो जितनी भी रेत रहेंगी वो नीचे बैठ जाएंगे। बाद में धीरे से जीरे को ऊपर निकाल देना है और उसे सुखा देना है। हो गया जीरा क्लीन।
What we have learn, हमने क्या सीखा। Okay, some substance dissolve in water, some substance do not. कुछ सब्सटेंस ऐसे होते हैं जो पानी में पूरी तरह से घुल जाते हैं, कुछ नहीं घुलते। ये मेन पार्ट हमने सीखा आज। दूसरा क्या है, some things float on water, कुछ चीजें ऐसी होती है जो पानी के ऊपर तैरती है। Some sink and settle at the bottom, कुछ ऐसी होती है जो पानी के अंदर डूब जाती है, नीचे जाके बैठ जाती है। In order to obtain clean water, muddy water is allowed to settle. After settling the water is clean further by swirling alum in it और बाय फिल्टरेशन। तो देखिए, in order to obtain clean water, अगर हमें क्लीन वाटर चाहिए और हमारे पास मडी वाटर है तो सबसे पहले हम उसका कचरा नीचे बैठने देंगे, उसमें एलम घुमाएंगे, उसे फिल्टर करेंगे और बाद में जब उसे यूज करना है तो उसे बॉईल कर लेंगे। Even clean transparent water micro organism can be present. चाहे आप कितना भी क्लीन ट्रांसपेरेंट वाटर लो, उसके अंदर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं और उस माइक्रो ऑर्गेनिज्म को मारने के लिए हमें वाटर को बॉईल करना चाहिए। So it is necessary to have safe water for drinking, और इसलिए हमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म वाला पानी नहीं पीना है, हमें सेफ वाटर पीना है। So water must be boil to destroy any micro organism. तो पानी के अंदर जो छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उन्हें मारने के लिए पानी को गर्म करना जरूरी है। पानी जब गर्म हो जाएगा वो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स मर जाएंगे और वो वाटर हमारे लिए यूजफुल रहेगा। Even such tiny living things like microorganism which are our eye cannot see have a great importance in our lives. बहुत सारे ऐसे छोटे-छोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं जो हमें दिखाई भी नहीं देते पर उनकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, वो हमारे लिए यूजफुल भी होते हैं। तो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स यूजफुल भी होते हैं और हार्मफुल भी होते हैं। जैसे जैसे आप बड़ी क्लासेस में जाएंगे आप useful and harmful micro organism और बैक्टीरिया दोनों के बारे में आप साइंस में पढ़ेंगे। सो स्टूडेंट्स, ये था हमारा लेसन और ये लेसन यहाँ पर कंप्लीट होता है। अब बच गए इसके क्वेश्चन एंड आंसर जो हमने ऑलरेडी आपके लिए निकाल कर रखे हुए हैं। ये देखिए, आपको बस क्या करना है, इसका स्क्रीनशॉट लेते चलना है। देखिए, टेक the screenshot, screenshot लीजिए, हम रुके हुए हैं। Okay, now I am moving the page, now take the screenshot. यहां से ये स्क्रीनशॉट नहीं आया होगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, या फिर आप वीडियो को पॉज करके लिख सकते हैं। Now take this screenshot, question number 4 and complete the table. ये स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अब इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, नाउ नेक्स्ट, ये एक पेज है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, अब ये स्क्रीनशॉट आपको मदद करेगी आपके क्वेश्चन आंसर्स लिखने के लिए। सो स्टूडेंट्स, ये था हमारा आज का लेसन जिसमें हमने पढ़ा है सेफ ड्रिंकिंग ऑफ वाटर। तो आ, आपको ये लेसन कैसा लगा और अगर समझ में आया है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये अंडरस्टैंड अंडरस्टूड हुआ या नहीं, समझा या नहीं। और अच्छा लगा तो हमारे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, अपने फ्रेंड को शेयर कीजिए, इसके लिंक पर जाइए, लिंक को कॉपी करके व्हाट्सएप में शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि सभी की हेल्प हो और सभी को अच्छा एजुकेशन मिल पाए। सो स्टूडेंट्स, इसी के साथ साथ हमारा एक और चैनल है यूट्यूब पर जो आपको अच्छी अच्छी स्टोरीज सुनाता है, वो मेरे द्वारा आपको अच्छी अच्छी स्टोरीज सुनाई जाती हैं, तो उस चैनल की लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। उस लिंक पर जाकर आप क्लिक कीजिए, स्टोरीज देखिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सो स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ओके, अगले एपिसोड में एक नए चैप्टर के साथ। चैप्टर नंबर फाइव हम पढ़ेंगे और वो है water for every household. So students, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then, bye bye.